हेलो फ्रेंट्स वेलकम टू माई यूटूब चैनल सादना साइंस क्लब आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे इम्यून रिस्पॉंस जिसको हम कह सकते हैं वर्किंग आफ इम्यून सिस्टम तो इसके पिछले वीडियो में यानि तीन लेक्चर हमने जो है डिसकस किया है जिसमें से सबसे पहले हमने जो है एन ओवर्वीव आफ इम्यून सिस्टम जहां पर फर्स्ट लेक्चर में हमने आप एडाप्टिव इम्यूनोटी एंड उसके साथ साथ हमने जो है एंटीजन और एंटी बोडी के बारे में भी पूरी तरह से डिसकस कर लिया है आज के इस वीडियो में इम्यून रिस्पॉंस यानि वरकिंग आफ इम्यून सिस्टम देखेंगे तो देखें जो इम्यून होता है इम्यून इम्यून मींस हमारी इम्यूनोटी का रिस्पॉंस मींस रिस्पॉंस करेना यानि जब भी कोई पैथोजन हमारी बोडी में आता है तो हमारी इम्यूनोटी जो है हमारा जो इम्यून सिस्टम है वो किस तरह से रिस्पॉंस करता है यही है हमारे इम्यून सि मैं आपको इसको थोड़ा सा नोट से बताती हूं उसके बाद जो है हम PDF से डिसकस करेंगे तो यहां पर देखो जैसे मैंने आपको एक एक जामपल दिया था इसके पिछले वीडियो में बुवा वाला यानि जैसे हमारी मालो कोई बुवा आती है जिनको हमने आज से पहले कभी नहीं देखा है तो मतलब उनको पहचानने में उनके प्रती रिस्पॉंस करने में हमको थोड़ा टाइम लगेगा लेकिन अगर वही बुवा दोबारा से आती है तो हम फटा फट पहचान जाएंगे कि हाँ यह हमारी बुवा है और हम तुरंत उनसे हाँ नमस्ते बुवा उनके लिए पानी मतलब उनका आदर सतकात करेंगे बढ़ियां से तो ठीक उसी तरह से यह भी है मतलब इम्यून रिस्पॉंस भी ऐसे ही है जैसे मालो जब फर्स टाइम कोई एंटीजन आया यह एंटीजन कौन है हमारी बुवा मालो फर्स टाइम यह एंटीजन जब आया और यह है हमारी बॉडी यह क्या है यह है हमारी बॉड़ी तो यह जो एंटीजन है यह जो एंटीजन है हमारी बॉड़ी में सबसे पहले क्या किया इंटर किया तो हमने क्या देखा जैसे ही एंटीजन हमारी बॉड़ी में आता है वो वी लिंफोसाइट के मतलब एंटी बॉड़ी के प्रोडक्शन को क्या करता ह करता है और antibody के सफेस पर क्या होते हैं और Анटी यre के सफेस पर क्या होते हैं पैराटोप स खोन में जिसके थर्फ वह आपस में करते हैं तो देखो यहां पर यह एंटी जन है वह बी लिम्भो साल से क्या करें ऑर गया और जब यह इस detta करेंगा तो पन सुभर्स तो first time जब आया है तो देखो यहाँ पर थोड़ा सा time लग रहा है यानि यहाँ पर यह बाइंड करेगा फिर antibody के production को क्या करेगा induce करेगा तो यहाँ पर एक memory बन जाएगी और इसमें कौन help करता है plasma cell तो देखो एक memory बन जाएगी यानि अभी तक हमारे body में ऐसा कोई antigen नहीं है क्या antibody क्या produce कर रहे हैं antibody तो जब antigen B lymphocyte से जुड़ा तो उसने क्या induce क्या antibody के production को तो मैंने कल की वीडियो में आपको बताया था कि जो antigen होता है वो antibody बनाता नहीं है वो antibody के formation को antibody के बनने के process को केवल induce करता है लेकिन बनाता कौन है plasma cell तो याद रखना जैसे हमने क्या बोला जैसे यह जो antigen है वो plasma cell से कहेगा कि आप antibody बनाओ लेकिन plasma cell बनाता तो है antibody लेकिन तब तक नहीं बनाएगा जब तक उससे antigen बोलेगा नहीं तो जब antigen plasma cell से बोलेगा तब antibody बनेगी यानि हम कह सकते ह है antigen induced formation of antibody तो याद रखना कौन induced करता है कौन बनाता है तो जब first time antigen आया antigen B lymphocyte से bind किया तो यहां पे plasma cell के थूर क्या बनी antibody बनी और साथ के साथ में memory भी बन गई क्या बन गई memory बन गई अब दुबारा से जब यह antigen कभी आएगा तो हमको यह सारज हमेला नहीं करना पड़ेगा आल्रेडी हमारे body में वह antibody होगी तो देखो यह तो हो गया मतलब जब first time आया तो कौन सा response हुआ first immune response जब first time antigen आया तो यह हो गया हमारा first immune response या इसी को हम बोलते हैं first encounter या नि जब first time हमारी body में इंटर किया और देखो यह जो antibody बनी है यहां पर जो antibody बनी है उसमें IgM अब तो आपको confusion कुछ भी नहीं होगा IgM क्या है IgG क्या है हमने पूरी तरह से मतलब इसको अच्छे से discuss किया था तो आप जो है इसके बारे में जो मैंने बताया था इन दोनों के बारे में एक important point तो आप जो है उसको फटा फट comment में type कर दीजे मैंने आपको एक बहुत ही बढ़ियां सा point बताया था IgM के बारे में और एक point बताया था IgG के बारे में वह important point है हो सकता है वहीं से क्वेशा नुखा ऐंगर आपको याद है तो आप को टौर ऐसको टाइब करिए और अगर आपने लेक्चर देख लिया आपको याद नहीं है तो फिर तो बीडियो बंद कर दो और जाओ आराम से सोगaking फिर तो वीडियो देखने का कोई मतलब ही नहीं है अगर याद नहीं है तो मैंने क्या बताया था इन दोनों के बारे में उसको फटा-फट कोमेंट में टाइप करिए हमारी मेमरी आल्रेड़ी है पहले से हम जान देखर होगा है तो थैक त्विकया है यहांपर किसी प्रकार के जरूरत नहीं होगी जो अलर्रेड़ी मेंरी में हुण हुई है उसके त्रू जो है हमारा काम हो जाएगा यानि फटा फट यहां पर एंटीबोडी जो बनी है वो अपना फंक्शन सो करना शुरू कर देगी और सेकेंड इम्यून सबस्क्राइब आपको पीडिया से बहुत ही अच्छे से ये समझ में आएगा यहाँ पर देखो यह मैंने ग्राफ जो है बना रखा है तो अभी इसको देख लो अभी PDF से भी देख लेंगे देखो क्या हो रहा है यह जो है यहाँ से यहाँ तक यह है हमारा first immune response और यहाँ से यहाँ तक है हमारा second immune response इसे यह है second immune response यह है first immune response तो first immune response में आपको दिख रहा होगा यह है IgM और यह है IgG तो यह जो IgM है इसका amount थोड़ा सा जादा है और IgG का कम है तो यह हो गया यानि यहां पर जब first immune response है तो IgM का amount जादा है IgG का कम है और यहां पर देखो IgG का amount बहुत जादा बढ़ गया second immune response के दोरान तो यहां पर हम कह सकते हैं IgG more greater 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 than IgM तो इस point को याद रखना और यहां पर देखो यह हो गया percentage of antibody तो यह हो गया immune response अब देखो जो first immune response होता है उसमें देखो graph का peak जो है वो बहुत ही कम है लेकिन यहां पर बहुत जादा है देखो ऐसे बहुत जादा है याद्नि यहां पर हम कह सकते हैं जो फर्स्ट immune response होता यह low intensity होता है इसका लेकिन जो second immune response है इसकी intensity बहुत highest होती है higher नहीं होती हाइस्ट होती है यह involved करता है Lucocyte को लेकिन यह involved करता लिम्फोसाईट को यानिकन जो already memory cell है उसके through second immune response हो जाएगा लेकिन यहाँ पर देखो first immune response में क्या हुआ यह पहले lymphocyte से क्या हुआ है attach हुआ है antibody यानि हम कह सकते हैं first immune response में lymphocyte का यूज होता है लेकिन second में वही जो memory बनी है वही यूज होती है फिर देखो यह जो है first encounter के दारान first immune response, second encounter के दारान आपको बताया था अलग-अलग antigen के लिए अलग-अलग antibody होते हैं मतलब अलग-अलग antigen अलग-अलग antibody बनाते हैं तो अब चलो PDF से discuss करते हैं तो IgM, IgG के बारे में आपने type कर दिया होगा अब मैं आपको बता देती हूँ इनके main function क्या होते हैं बताने का उद्देश ये है ताकि आपको जो है clear हो जाए वो point जो IgG होता है सबसे smallest antibody होता है और smallest होने के ही वज़े से क्या होता है वो placenta को easily cross कर सकता है मतर के थूँ फीटस में और जो IgM होता है ये सबसे largest होता है और सबसे largest होने के वज़े से सबसे complex होता है और यहाँ पे मतलब 5 antibody मिलकर एक IgM बनाते है तो हम कह सकते हैं ये pentavalent होता है और एक मतलब जैसे मैंने आपको बताया था अगर pentavalent है तो उसका दो गुना है क्या हो जाएगा पैराटोप यानि अगर pentavalent है तो 5 दोनी 10 यानि 10 क्या हो जाएगे पैराटोप और जो IgG होता है ये क्या होता है हमने बताया था ना D, E, G ये कैसे होते हैं monovalent monovalent मतलब 2 पैराटोप तो इतना point जो है याद रखना चाहे ये covalent मतलब pentavalent ये सब याद रहे ना रहे पर इतना जरूर याद रखना जो IgG है सबसे smallest होता है इस वज़े से placenta को cross कर सकता है IgM जो है सबसे largest होता है सबसे complex होता है तो इन दोनों point को याद रखना बस अब देखो यहाँ पे हमने देखी लिया अब फटाफट देख लेते हैं immune response involved primary immune response and secondary immune response the primary immune response तो यहाँ पे क्या है after and initial contact with an antigen जब first time जो है antigen का हमारे body से contact हुआ no antibodies are present तो पहले से कोई antibody present नहीं है for a period of several days कई दिनों तक देना slow rising antibody जब वो मतलब क्या करणा जब वो B lymphocyte से जुड़ेगा फिर धीरे-धीरे क्या करेगा plasma cell के थुरू antibody बनेगी यही जो मैंने आपको बताया IgM का amount यहाँ पे क्या होगा ज़्यादा होगा IgG का कम होगा और इसको हम क्या बोलते हैं primary immune response तो यह graph है हमारा लेकिन पहले देख लेते हैं secondary immune response को फिर हम देखेंगे graph अब देखो secondary immune response में क्या है memory cell may remain in the body for decades जो memory cell first immune response के दवरान बन चुके हैं वो क्या करते हैं हमारी body में रहते हैं decades मतलब कई वर्सों तक रहते हैं every new encounter यानि जो भी नया encounter होगा with the same antigen याद रखना यह word same antigen क्या है same antigen result in a rapid proliferation of memory cells यह जो है memory cell के उससे क्या करते हैं मतलब फटा फट यह response हो करते हैं this is also called booster response और इस वज़े से इसको क्या बोलते हैं booster response the antibody titular after subsequent encounter is far greater than during the primary response यह सब थोड़ो consist mainly of IgG antibody यही है यहाँ पर जो मैंने आपको बताया second immune response में क्या होता IgG antibody का amount बहुत ज़्यादा greater हो जाता वही है subsequent encounter is far greater than during the primary response primary response के पिछा यहाँ पर बहुत ज़्यादा इसकी intensity बढ़ जाती है more intense response is called the secondary immune response और यह जो जो मतलब बहुत ज़्यादा intense response है इसकों बोलते हैं secondary immune response antibodies produced during a secondary response have an ever higher affinity for antigen क्या बोला जा रहा है जो antibody produce होता है during a secondary response have an ever higher affinity for antigen मतलब यह antigen से बहुत ही जल्दी से क्या करेंगे उसके प्रती response सो करेंगे अब यहाँ पर देखो a person who had been suffering from disease like measles, smallpox, chickenpox become immune to subsequent attack up these diseases जो person जिन में measles, smallpox, chickenpox यह सारी चीज़े होते हैं यह इन सब disease के immune हो जाते हैं मतलब इनकी immunity जो है boost हो जाती है अब देखो it include इसमें क्या क्या include होता है spleen, lymph node, tonsils, pair, patches of small intestine and appendix तो यह सारी चीज़े इसमें include होती हैं और यहां पर देखो क्या है increase, power and duration of secondary immune response explain why immunization method of providing immunity artificially जिसको हम बोड़ है vaccination is usually accomplished by injecting antigen in multiple doses यानि जो secondary immune response है इसी पे हमारा work करता है vaccination जैसे जब हम vaccine देते हैं बाहर से हमारी body को इस वज़े से देते हैं जैसे मालो हमको अभी smallpox कभी नहीं हुआ है या फिर हमको polio कभी नहीं हुआ है तो देखो क्या होता बच्चों को मतलब जब वो 5 साल के हो जाते हैं तभी उनको मतलब polio का दो बुद देते हैं वो इस वज़े से देते हैं ताकि उनको future में कभी polio हो ही ना अगर जैसे मालो वो polio virus आया body के अंदर तो पहले से ही उसकी memory होगी हमारी antibody उसके खिलाफ लड़के उसको भागा देगी body से उसको मार देगी उसको खतम कर देगी तो ये जो vaccination है वो इसी principle पे काम करता है यानि पहले से ही हमारे body में उसकी memory बना दी जाती है कि हाँ अगर ये आए जैसे मालो आपने अपनी बुआ को कभी नहीं देखा और आपकी बुआ बहुत खतरनाक हैं चलो चलो बुआ powiedziałbya का example नहीं देते हैं मालो कोई एक चोर है क्या है कोई चोर है या डाकू है आपने उसको कभी नहीं देखा लेकिन आप उसका मतलब image आपको दिखा दिया गया दिखा दिया गया कि देखो अगर इस तरह को कोी डाकू या चोर आपको दिखाई देता है तो उससे बचके रहना है उसको मारना है उसको भागा देना है अपने घर से तो ठीक उसी तरह से मतलब यह जो वैक्सिनेशन है वो पहले से ही हमारी बॉड़ी को दिया जाता है कि मतलब अगर यह एंटीजन या मतलब foreign material foreign particle हमारे बॉ आया अभी यह हमारा primary immune response यह पूरा क्या है primary immune response और यह है secondary immune response तो देखो primary immune response में यह जो peak कम है और एक peak ज्यादा है जो ज्यादा है वो है हमारा IgM का peak और जो कम है वो है IgG का और यहां पे ज्यादा है वो IgG का और जो कम है वो है IgM का तो यहां पे देखो IgG का बहुत ज्यादा intensive मतलब peak है यहाँ पे तो इसको आप याद रखेंगे अब यहाँ पे हम discuss करेंगे cells of immune system हमारे immune system में कौन-कौन से cell involved होते हैं इसमें से बहुत सारे cell के बारे में हम already discuss कर चुके हैं तो अब आपको यह cell समझना जो है बहुत ही easy हो जाएगा बस एक बार देखना है मतलब कुछ अगर नए कुछ इस्टा पॉइंट हमको मिलते हैं तो उसको हम यहाँ पर देख लेंगे तो देखो lymphocyte phagocytic cell granulocyte and dendritic cell तो यह कुछ cells होते हैं हमारे immune system में क्या-क्या होते हैं lymphocyte phagocytic cell जिसमें हम monocyte और microfages पढ़ते हैं फिर यहाँ पर granulocyte और dendritic cell तो यह कुछ cell होते हैं जो जिनको हम पुछ है cells of immune system अब देखो WBCs are the principle cell of immune system क्यों क्यों क्योंकि जो WBC होता है वो हमारे बोड़ी के मतलब protection mechanism में help करता है यानि क्या करता है हमारी बोड़ी को किसी भी रोग वगरा से लड़ने में मदद करता है तो हम कह सकते हैं WBCs are the principle cell of immune system formed hemopoietic stem cell by the process of hemopoietis हमने आपको बताया था जो bone marrow का stem cell होता है उसी से सारे cell क्या होते हैं बनते हैं form होते हैं तो ठीक वही है और इस process को क्या बोलते हैं hemopoietis क्या बोलते हैं hemopoietis तो यही है यहाँ पर तो WBC क्या है हमारे defense mechanism में help कर रहा है इस वज़े से इसके cells जो होते हैं वो सबसे ज्यादा important होते हैं हमारे immune system के लिए और यह किस process के थूरू बनते हैं hemopoietis के थूरू अब देखो hemopoietis occurs in york psych during first week of gestation gestation क्या होता है यानि जब जो females होती है जब pregnant होती है जो first week of gestation होता है प्रसाव काल तो उसमें hemopoietis कहां पर होता है york psych में कहां पर york psych में और after third month of gestation यानि जब 3 month हो जाते हैं pregnancy के तो यहां पर क्या होता है hemopoietis occur in liver and spleen of fetus तो यह point new है क्या है यह point हमारे लिए नया है इसको जो है आप mark करके रखेंगे important point है तो हमने यहां पर क्या देखा जो wbc होते हैं उनके cells हमारे immune system के लिए सबसे ज्यादा important होते हैं और इन cell के formation को क्या बोलते हैं hematopoietis और यह बनते कहां से हैं hematopoietic stem cell से sorry और stem cell पाय कहां पर जाते हैं bone marrow में अब देखो hematopoietis का जो process है यानि जो wbc के cells हैं वो योक साइक में यानि first week of gestation में कहां बनते हैं योक साइक में लेकिन after third month of gestation कहां पर बनते हैं ispreen and liver में तो याद रखना after third month of gestation hematopoietis occurring liver and ispreen of fetus and after birth और जर्म के बाद कहां पर बनते हैं it occurs in bone marrow तो याद रखना यहां पर जो है न ऐसे करके लिख ले न यहां पर ऐसे करके आप लिख लेना याद करने में आसानी होगी कैसे hematopoietis फिर इसको ऐसे करना यहां पर लिखना first week of gestation पिन बहुत ज़्यदा मोटा है थोड़ा पतला करते हैं हाँ फिर क्या लिख होगे after third month of gestation फिर यहां पर क्या लिखोगे after birth after birth तो first week of gestation में कहां पर होता है york psych ऐसे न मतलब इसको बोलते है mind map बनाना तो इससे याद करने में आसानी होती है और after third month of gestation कहां पर होता है liver and spleen में liver and spleen में फिर after birth कहां पर होता है bone marrow में तो इस तरह से जो है आप इसको ऐसे करके लिख लेना आपको यह याद हो जाएगा क्या है hematopoiesis जो है वो first week of gestation york psych में होता है after third month of gestation liver and spleen में होता है after birth जो है bone marrow में होता है तो इस तरह से आप इसको note कर सकते हैं अब देखो cells of immune system are सबसे पहले यहाँ पर हम क्या देख रहे है lymphocyte क्या देख रहे है lymphocyte तो देखो जो lymphocyte है उसके अंतरगत क्या-क्या चीज़े आती है T lymphocyte and B lymphocyte and natural killer cell lymphocyte में क्या-क्या आती है T lymphocyte, B lymphocyte, natural killer cell तो हमने जो है lymphocyte के type देखा था तो वहाँ पर यह सारे चीज़े discuss करी चुके हैं अब आपको कोई भी confusion इनमें नहीं होगा फिर देखो जो phagocytic cell है इसमें क्या-क्या आता है phagocytic में आते है monocytes and macrophages granulocyte में क्या-क्या आते हैं मैंने बोला था जहां पर granulocyte होते हैं यह है cell और यहां पर कुछ चीज़ें phil हैं क्या phil है ग्रेनियूल तो जो phil यह हमने देखा था था ना phil जो phil वाले होते हैं उनको हम बोलते हैं granulocyte क्योंकि यहां पर क्या phil है ग्रेनूल तो यहाँ पर क्या हो जाएगा नूट्रोफिल, बेशोफिल, योसिनोफिल तो यह फिल फिल वाले जो है वो हो गए हमारे ग्रेनूलोसाइट और इसके साथ-साथ यहाँ पर क्या प्रजेंट होता है डेन्राइटिक सेल तो यह हो गए हमारे सेल अब इनके बारे में detail से देख लेते हैं देखो lymphocyte पढ़ तो चुके ही हैं बस थोड़ा सा और देख लो lymphocytes are small round cell found in peripheral blood lymph node and lymphoid organ and in tissue तो इन सारी जगहों पर lymphocyte present होते हैं lymphocyte percent are 22-45% of total cell in peripheral blood and 99% of total cells in lymph and lymph node ये जो है peripheral blood में 22-45% होते हैं लेकिन lymph या lymph node में 99% होते हैं तो याद रखना lymph या lymph node में lymphocyte का amount क्या होता है जादा होता यानि इनका percentage जादा होता है according to size ये size होगा size नहीं size होगा lymphocyte are divided into small, medium and large यानि ये कई तरह के मतलब इनका कोई fix size नहीं होता ये जो है small, medium, large किसी भी तरह के हो सकते हैं depending on life span lymphocyte are classified into short lived and long lived यानि ये थोड़े समय के लिए भी जीवित रह सकते हैं लंबे समय तक अगर हम थोड़े समय की बात करें तो ये जो है दो वीक तक भी जिन्दा रह सकते हैं अगर हम लंबे समय की बात करें तो ये 3 years तक भी जीवित रह सकते हैं broadly lymphocyte are divided into 3 sub population T lymphocyte, B lymphocyte and natural killer cell तो ये हो गया इसका type अब देखो phagocytic cell phago means क्या होता है eater psychic means cell यानि cell eater जो cell को खाने वाले cell होते हैं वो क्या हो गया है phagocytic cell monocyte and microfages are mononuclear phagocytic cell यानि ये single nucleus के बने होते हैं granulocyte, monocyte, progenitor cell differentiate into pro monocyte and neutrophils अब देखो pro monocyte leaves the bone marrow and inter bloodstream where they differentiate and mature monocyte ये जो pro monocyte है मैंने आपको बताया था जैसे देखो precursor होता है न precursor का मतलब कल मैंने आपको बताया था तो हम ये कह सकते हैं monocyte है उसके लिए precursor का काम कौन करता है pro monocyte यानि यही pro monocyte जो है जब bone marrow से निकलके हमारे blood steam में इंटर करेगा तो वो differentiate करके क्या बनाता है mature monocyte यानि pro monocyte से ही क्या बनता है mature monocyte तो इसको आप याद रखेंगे अब देको monocyte circulate in blood for 8 hour ये हमारी blood में जो है 8 गंटे तक लगतार circulate होता रहता है during which they enlarge मतलब इस दवरान वो बड़े हो जाते है enlarge हो जाते है and then enter tissue and differentiate into specific macrophage and dendritic cell यानि मैंने आपको बताया भी है पहले भी कि यही monocyte क्या करते है जब ये मतलब किसी foreign material से जूड जाते है तो इनका size बड़ा हो जाता है और यही convert हो जाते है macrophages में और ये macrophages के साथ-साथ dendritic cell में भी convert होते है इसको भी याद रख लेना अब देखो monocyte क्या होते है blood monocyte measures 12-15 micrometer भी था single lobed kidney shape nucleus जो monocyte होते है यहाँ पे single lobed kidney shape nucleus जो है वो present होता है it occurs 2-8% हमने जो है आपको बताया था never let monkey eat banana तो वहाँ से आपको ये percentage अब याद होना चाहिए अब देखो immunological function क्या होता है monocyte का help in antigen processing and presentation release cytokines specialized function in tissue and cytotoxicity तो ये सब इनके function होते है फिर देखो macrophages क्या है monocyte migrate to tissue and differentiate into macrophages फिर से वही line repeat हो गया कि मतलब वही monocyte ही क्या बनाते है macrophages differentiation of monocyte into macrophages involve following changes मतलब यहाँ पे क्या-क्या changes होते है जब monocyte macrophage में convert होता है जब monocyte macrophage में convert होता है क्या-क्या होता है sen enlarge हो जाता है 5 to 10 fold हो जाते है intra cellular granule जो है वो increase हो जाता है उनका number और complexity increase phagocytic ability जैसे monocyte जो है वो कम चीज़ें इंगल कर पाएंगे लेकिन जो macrophage है वो ज़्यादा चीज़ें खापाएगा यानि increase phagocytic ability produce higher level of hydrolytic enzyme and cytokine यानि जो monocyte है वो कम amount में hydrolyc enzyme बनाएगा लेकिन यह ज़्यादा amount में बनाएगा जो macrophage है अब देखो macrophage serve different function इसके क्या-क्या function होते हैं alveolar macrophage lungs में होते हैं histiocide कहाँ पे होते हैं connective tissue में liver में messenger cell kidney में microglial cell brain में osteoclast bone में तो देखो इनके नाम से ही histiomins क्या होता है utak यानि tissue तो याद रख लेना histiocide यानि tissue से related है alveolar term हमेशा lung के लिए यूज होता है तो alveolar macrophage कहाँ पे होंगे lung में होंगे kuffar cell कहाँ पे पाया जाता है liver में पाया जाता है messenger cell kidney में होता है microglial cell brain में होता है osteo means होता ही है bone तो osteoclast means क्या होगी है यहाँ पे bone तो इनके नाम से ही इस पस्ट है कहाँ पे कौन सा microphage पाया जाएगा क्या function करेगा अब अगर बात करें इसके immunological function की तो सबसे पहले phagocytosis होगा ही होगा antigen presentation to T cell ये भी हमने देखी लिया है अलफा ETC to activate inflammatory response सिक्रीशन आप granulocyte monocyte colony यानि GMC stimulating factor तो ये हो गए microphages के function फिर यहाँ पे हम देख रहे है granulocyte granulocyte में हमको phil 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 discuss करना है neutrophil, basophil तो eosinophil अब देखो सबसे पहले neutrophil neutrophil का भी काम क्या होता है phagocytosis तो यहाँ पे जो है neutrophil multi-lobed nucleus होता है इस तरह से यह देखो यहाँ पे यह इसका nucleus है और यहाँ पे glycogen present है secondary granul है primary agerophilic granul है और phagosome है तो यह सारी चीज़े यहाँ पे present है यह हो गया इसका structure अब यहाँ पे देखते हैं अब देखो नेवर लेट मंकी इट बनाना नेवर लेट मंकी इट बनाना तो हम यहाँ जो कह सकते हैं जो बेसोफिल है उसका percentage सबसे कम है जो नेवटोफिल है उसका percentage सबसे जादा है तो यहाँ पे देखो neutrophil diameter with multi-lobed nucleus with granule यानि यह granulocyte है तो होगा ही होगा इसके cytoplasm में इट constitute 50-70% आप total circulating WVC और रिमेंस फार 7-8 आर इन blood यह भी हमारे body में साथ से 8 सरी हमारे blood में 7-8 घंटे तक रहते हैं और फिर हमारे tissue में क्या कर जाते हैं migrate कर जाते हैं और इनका percentage सबसे जादा होता है WVC में 52-70% फिर यहां पर देखो इनका life span कितना होता है 3-4 days के लिए होता है और इनको हम polymorpho nuclear यानी PMN leukoside के नाम से भी जानते हैं neutrophil is stained by both acidic and basic तो acid और base मिलकर क्या करते हैं neutralization reaction करते हैं तो उसी तरह सियाद रख लेना neutrophil किस से stain होता है दोनों से acidic और basic dye दोनों से ही क्या होता है वो stain होता है अब इनका immunological function क्या होता है phagocytic role in acute inflammatory response acute वर याद रखना acute यानी जिसको हम बोलते हैं severe फिर तको it is first immune cells to respond in inflammation यह first cell है neutrophil जो की inflammation में क्या करता है response करता है inflammation भी हम जो है discuss कर चुके हैं इन चीजों से हो सकता है किसी परकार की chemical से drug से या फिर किसी पैथोजन से मतलब इन सारी चीजों से जैसे हमको मच्चर कारते हैं तो थोड़ी देर के लिए खुजलाहाट होता है red हो जाता है तो यह सारी चीजे जो है वो inflammation के क्या होते हैं रिजन होते हैं और उसके symptom होते हैं तो यह मतलब जो inflammation है इसमें क्या है इस फर्स्ट इम्यून सेल टूरी रिस्पॉंज इन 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 के response में सबसे पहला कॉन सेल है निउटोफिस जो मतलब inflammation के response में क्या करता है फिर देखो यहां पर eosinophil eosinophil और basophil यह हो गया eosinophil और यह है basophil तो eosinophil का diameter कितना है 11 to 15 micrometer heavily granulated with by lobed nucleus stand by acidic dye यानि eosin यह भी हम discuss कर चुके हैं और इनका भी काम क्या होता they are phagocytic and motile अगर हम बात करें immunological function of eosinophil की granules contain various hydrolytic enzymes hydrolytic enzymes होते हैं यहां पर that kiss parasite जो की parasite को मानने का काम करते हैं two large to be phagocytic by neutrophils और यह बहुत ज़्यादा बड़े होते हैं provide allergic inflammation यह जो eosinophil होते हैं यह allergic inflammation provide करते हैं अगर बात करें basophil की basophil और non phagocytic cell जो basophil होते हैं वो non phagocytic होते हैं यानि यह किसी तरह से मतलब cell और गएरा को नहीं खाते हैं found in a small number in blood and tissue हमने देखा था कितना होता है 0 to 1.5% फिर यहां पर क्या है cytoplasm contain large number of prominent basophil granule containing histamine, hyperin, serotonin and other hydrolite enzyme यह सारी चीज़े यहां पर होती हैं और नाम सही असपेस्ट है basophil तो basic dye से इनको stain किया जाता है stain का मतलब मैंने आपको पहले ही बता दिया stain मतलब किसी चीज़ पे आपने color डाला और वो दिखने लगा dye भी क्या होते हैं colorful liquid होते हैं तो उनको जब malo estric dye, basic dye इस तरह से कई सारे dye होते हैं तो उनको जब किसी चीज़ पे डाला जाता है तो जो structure है वो clear दिखने लगता है तो मतलब वो scientist लोगों ने देखा होगा फिर उन्होंने यह मतलब nisker से निकाला होगा फिर देखो immunological function क्या होता है प्रोवाइड इनफाइलेक्टिक एंड एलोप्टिक एलर्जी डियक्शन फिर यहाँ पे आता है हमारा dendritic cell अब यह देखो dendritic cell आपको दिखी रहागा कैसे लंबे-लंबे से यह दिख रहे हैं यह क्या है dendritic cell कैसे हैं यहाँ पे लॉंग साइटो प्लाजमिक क्या है एक्स्टेंशन तो देखो dendritic cell है लॉंग साइटो प्लाजमिक एक्स्टेंशन देट रिजंबस टू डेंडाइट आप नर्व सेल जैसे नर्व सेल का लॉंग नीडल लाइक प्रॉसेक और यहाँ पर ये नीडल लाइक प्रॉसेस यह सब आपको दिखरेंगे ये ये नीडल लाइक डंडाइटिक सेल आर एंटीजन प्रेजन प्रेजेंटिंग सेल यह भी जो है एंटीजन को T-Limphosite के सामने प्रेजेंट करते हैं अब यहाँ वे देखो immunological function क्या होता है इनका involved in antigen presentation to T cell अभी हमने देखा during primary immune response very little role in phagocytosis यानि इनका भी role phagocytosis में बहुत कम होता है तो याद रखना non phagocytic cell में हमने क्या देखा अभी बेसोफिल को देखा और very little role in phagocytosis में क्या आता है dendritic cell अब यहाँ पे यह तो हो गया हमारा cells of immune system यह सारे cell के बारे में आपने देखा होगा मैंने बहुत जल्दी जल्दी मतलब केवल ऐसे ही बहुत ज्यादा stress नहीं दिया किसी point पे क्योंकि already हम जो है सारी चीज़े कर चुके हैं बस एक मतलब वो लगाना था कि ठीक है हमने सब कुछ discuss कर लिया है आपको एक वो मिल जाएगा idea कि हमने सब कुछ पढ़ लिया है अब यहाँ पे बात करते हैं primary lymphoid organ यानि यहाँ पे हम बात करेंगे organ आप immune system की जहाँ पे दो तरह के organ होंगे एक होंगे हमारे primary lymphoid organ एक होते हैं secondary lymphoid organ immature lymphocytes sorry तो देखो सबसे पहले बात करेंगे अगर हम यहाँ पे primary lymphoid organ और secondary lymphoid organ की तो देखो जो यहाँ पे हमने क्या discuss कर लिया cell आप immune system तो जो cell होता है cell से ही मिलकर क्या बनते हैं tissue क्या बनते हैं tissue और tissue से मिलकर क्या बनता है organ तो यह चीज़ों आपको पता ही होंगी तो cell हमने यहाँ पे discuss कर लिये हैं और आप हम यहां पर discuss करेंगे organ के बारे में तो जो primary lymphoid organ है और secondary lymphoid organ है सबसे पहला चांस है question पूछने का कि पूछ लेंगे बदाईए कौन सा structure primary lymphoid organ में include है या फिर कौन सा secondary lymphoid organ में mention है तो देखो जो primary lymphoid organ होता है यहाँ पे इसके दो example याद रखना एक याद रखना यहाँ पे bone marrow एक याद रखना आप thymus क्या-क्या याद रखेंगे bone marrow और thymus तो ये दोनों include होते हैं primary lymphoid organ में इसके अलामा secondary lymphoid organ के example अभी देखेंगे अब देखो primary lymphoid organ और secondary lymphoid organ दोनों में difference क्या होता है जो primary lymphoid organs होता है अभी अमने क्या देखा सेल से बनते हैं tissue tissue से मिलकर क्या बनता है organ तो जितने भी cells होते हैं immune system के जितने भी cells होते हैं अभी जो हमने उपर discuss किये इतने सारे cells तो वो जो cell होता है उनका formation या फिर उनका maturation कहां पे होता है primary lymphoid organs में कहां पे primary lymphoid organs में लेकिन उनका जो function होता है अभी यहां पे हमने उपर देखा था ना सबका immunological function यहां पे देखो यह सारे मतलब यहां पे एक सेकेंड रुखना यहां से हमने discuss करना शुरू किया तो यह जो जैसे T lymphocyte हो गए फिर यहां पे macrophages हो गए इनका immunological function हो गया तो इसी तरह से हमने सभी cell का मतलब इनका immunological function देखा तो यह जो सारे cell हैं यह सारे cells जो हैं इनका formation या फिर maturation कहां पे होगा primary lymphoid organ में कहां पे primary lymphoid organ में लेकिन इनका जो function है इनका जो response है immune system में हमारे वो कहां पर होता है secondary lymphoid organ में कहां पर secondary lymphoid organ में तो यह जो है major difference है primary और secondary lymphoid organ में तो देखो immature lymphocyte generated in hematophoasis the process of formation and development of blood cell mature and become committed to a particular antigenic specificity within the primary lymphoid organ तो इसी को बहुत ही complex language में यहां पर दिया हुआ है आप simple सा याद रखने जितने भी शर्ज होते हैं वो primary lymphoid organ में क्या करते हैं बनते हैं या फिर mature होते हैं और primary lymphoid organ में mainly क्या क्या आते हैं थाइमस और bone marrow आता है और याद रखना ये एक और याद रखना बुर्शा आप यह किसमे होता है बर्ड में लेकिन bone marrow किसमे होता है मैमल्स में तो जैसे bone marrow होता मैमल्स में ठीक उसी तरह से बर्ड के case में bone marrow ना होके क्या होता है बर्शा आप फैबरी सियस अब देखो lymphocyte become immunocompetent that means capable of mounting and response response only after it mature within the primary lymphoid organ यानि यह जो lymphocyte होते हैं चाहे वो B lymphocyte हो चाहे T lymphocyte हो यह जो है जब primary lymphoid organ में बन के mature हो जाते हैं तब यह capable होते हैं immune response सो करने के लिए तो मैंने जो आपको simple language में बताया वही यहाँ पे मतलब एक भयानक English लिख के जो है बताया गया है वैसे तो देखो PDF से पढ़ना बहुत easy task नहीं होता आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद की मतलब इतना support करते हैं मैं जो है अभी देखो अभी exam का तो वैसे तो अभी date तो आजा नहीं है लेकिन हम यह मानके पढ़े हैं कि जो हमारा exam होगा वो September में होगा क्योंकि mostly जो exam हुए है अभी तक उस base पे मैं बोल रही हूँ exam जो है वो September तक हो सकता है तो हमको जो है September से पहले इन सबको जो है finish करना है इस वज़े से अगर मैं इसको लिखूंगी फिर जो है पढ़ेंगे तो थोड़ा सच जादा टाइम लगेगा इस वज़े से हम direct PDF से पढ़े रहे हैं और आप लोग support करते हैं उसके लिए बहुत बहुत थैंक्स फिर आगे देखो क्या है यहाँ पे मुझे जब टाइम मिलेगा कभी दोबारा से DSSB होगा तो इसको हम बहुत बढ़ेंसे notes के थूरू मतलब mind map के थूरू पढ़ेंगे उससे क्या होता है याद रखने में easy होता है अब देखो जो thymus होता है thymus is grey is flat by lobed lymphoid organ situated above the earth यह पता नहीं क्या हो रहा है उसके ऊपर एक बार रुको मैं देखती हूँ अगर एक combine figure मिल जाए तो इसको हम देख लेते हैं ताकि जो है और easy हो जाए पढ़ पाना इसको तो जो भी figure होते हैं उन पे copyright का option होता है देखो मैं आपको न टेलिग्राम पे उसका image भेज दूँगी तो वहां से जो है mark करके भेजूँगी तो उसको देख लेना किसका क्या situation मतलब क्या उसका situation होता कहां पे वो होते हैं तो जो थाइमस होता है वो heart के उपर होता है extending into the neck on the front and side of trachea trachea हम जो है respiratory system में पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा it develops from the epithelium of third and fourth pharyngeal pouches and on maturity act as site of development and maturation of lymphocyte जो थाइमस होता है यह मैं आपको आरेड़ी भी बता चुकी हूँ कि जो T lymphocyte होता है और जो B lymphocyte होता है दोनों ही कहां पे बनते हैं बनते हैं वो bone marrow में लेकिन जो T lymphocyte होता है उनका maturation कहां पे होता है थाइमस में तो वही point यहां पे लिखा है act as site of development and maturation of lymphocyte named thymus derived lymphocyte और T lymphocyte या फिर T cells तो वही चीज़े यहां पे एक भयानक English लिखके लिखा हुआ है थाइमस reaches peak activity in childhood and attains its largest size at puberty देखो जो यह थाइमस होता है जैसे आप देखेंगे कि जो मतलब हमारे दादा या बाबा लोग होते हैं उनकी immunity थोड़ी कमजोर हो जाती है मतलब वह जल्दी जल्दी बीमार होते हैं या फिर मतलब थोड़े कमजोर हो जाते हैं क्यों होते हैं क्योंकि जो thymus होता है वो degenerate होने लगता है जो थाइमस होता है यह जो है इम्मिनोटी पर वाइड करती है और याद रखना थाइमस जो है चाइल्ड हुड में सबसे जादा पीक एक्टिविटे वे होता है यानि सबसे जादा साइज इसका बड़ा होता है तो थोड़ा सा अपोजीट है मतलब हम देखते हैं कि एज बढ होते जाते हैं तो यहां पर क्या होता है यह डी जेनरेट होने लगता है तो देखो थाइमस बिगिंज टू एट्रोफी विदाउट एनी अपरेंट इफेक्ट आंटी लिफोसाइड फंक्सर एंड एक्स्ट्रीमली स्माल इन ओल्ड इज मतलब बिद्धा वस्ता में यह बहुत ही छोटा हो जाता है आडिज बेट कितना होता है थाइमस का छिखाव सेवेंटी ग्राम इन इनफेंट थरी ग्राम एट इट ओलड श्ठेड देखो औलड इउटब इसमाल मतलब इनफेंट है हमारा हर्ट और इस हर्ट के उपर क्या परजेंट है थाइमस क्या परजेंट है थाइमस और यहां पर इस्प्लीन हो गया पेर स्पैचेज हो गए यह हो गया देखो बोन मेरो यहां पर परजेंट है यह हो गया lymph node तो यह सब किसमें आते हैं हमारे lymphoid organ में तो अभी हमने जो है थाइमस के बारे में discuss किया अब आगे देखते हैं जो थाइमस होते हैं जैसे यहां पर आपको दिख रहे होंगे यह जो थाइमस है इस लोब आफ थाइमस इस सराउंडेड वाइ capsule divided into a series of lovules which are separated from each other by a strand of connective tissue जिसको हम बोलते हैं ट्रैबी कुली जैसे मालो यह है हमारा क्या है लोब है थाइमस का तो यह जो है एक दूसरे से सेपरेट होते हैं किसके थुरू connective tissue के थुरू जिसको हम क्या बोलते हैं ट्यूबर कुली क्या बोलते हैं सोरी सोरी ट्रैबी कुल तो यहां पर देखो यह जो है इसका और भी अच्छे से structure क्या किया है यहां पर दिया हुआ है यह वाला पार्ट हो गया medulla यह वाला हो गया cortex तो इतना detail में मुझे नहीं लगता पढ़ने की जरूरत है लेकिन मतलब अभी देखो जब भी नया सिलेवस आयड होता है तो पहल वर्चाफ फिर फारेसियस इफ प्राइमरि लिंफॉयर्ड और्गन इन बर्ड यह जो है बर्ड के केस में केवाल परजेंट होता है हमाने नहीं होता है फिर यहाँ पर बात करते हैं बोन मेरो की बोन मेरो इदा साइट आफ वर्जिन और डेवलप्मेंट आफ बी लिम्फोसाइट यानि बी सेल अंड टी लिम्फोसाइट भी मतलब दोनों का ही वर्जिन यहाँ पर होता है बोन मेरो इदा साइट अब आगे देखो क्या है इन कैटल अंड सीप क्या है इन कैटल अंड सीप दा फीटल स्प्लीन इस प्राइमरी लिम्फोसाइट टीसू जो फीटल स्प्लीन होता है वो क्या होता है प्राइमरी लिम्फोसाइट टीसू वेरिन दा मैचुरेशन प्रॉलिप्रेशन और डाइवर्सिफिकेशन अबी सेल्स टेक प्लेस during early gestation gestation is क्या हो गया यानि प्रसाव काल during later gestation this function is preferred by ideal pairs patches देखो infant में क्या होता है यहाँ पे fetal में spleen के यहाँ पे क्या हो गया in catalancy fetal spleen जो है primary lymphoid organ होता है लेकिन later gestation यहाँ पे क्या होता है ideal pairs patches आप टीशू embedded in the wall of intestine pairs patches कहाँ पे होते हैं intestine के wall में धासे हुए होते हैं और rabbit के case में क्या होता है gut associated tissue यानि appendix act as primary lymphoid tissue for maturation proliferation and diversification of B cell तो यहाँ पे primary lymphoid organ की अगर हम बात करें जैसे चाहे वो human हो गए या फिर red तो उनके case में क्या हो रहा है primary lymphoid organ के लिए bone marrow तो ठीक उसी तरह से यहाँ पे ketal या फिर सीप के fetal stage देखोगे तो spleen जो होता है वो primary lymphoid organ है लेकिन अगर हम gastration के बात की बात करें तो यहाँ पे ideal pair pet जो है primary lymphoid organ की तरह काम करता है और अगर बात करें rabbit के case में तो यहाँ पे gut associated tissue जो होता है वो जो है primary lymphoid organ की तरह काम करता है यानि सबका primary lymphoid organ सबके case में अलग-अलग है तो यह थोड़े अलग से point थे तो इसको भी याद रख सकते हो अब देखो secondary lymphoid organ में क्या-क्या चीज़े हैं इस lymphocytes migrate there from via circulation to secondary और peripheral lymphoid organ here they bind appropriate antigen and undergo further antigen dependent differentiation जो मैंने आपको बताया कि देखो सबसे पहले जो cells हैं उनका formation या फिर maturation कहाँ पे होगा primary lymphoid organ में अब जो है जब वो जाते हैं मतलब हमारे blood के थुरू हमारी body में जब वो antigen से bind करते हैं फिर वो antigen को produce करते हैं तो यह सारी चीज़े जो है secondary lymphoid organ में हो रही मतलब वो antigen antibody की इस तरह से function कर रही है अब उनका मतलब antigen antibody का क्या response हो रहा है यह सारी चीज़े जो है secondary lymphoid organ में आती है मतलब यहाँ पे function देख रहे हैं लेकिन primary lymphoid organ में उनका formation या फिर maturation देखते हैं अब देखो secondary lymphoid organ में सबसे पहले आता है lymph node क्या आता है lymph node lymph node इसके बारे में अभी हम देखेंगे यहाँ पे इसका structure देखो सबसे पहले क्या है जो lymph node होता है वहाँ पे तीन पार्ट होते हैं तो देखो जो lymph node होता है यहाँ पे तीन रीजन होते हैं क्या क्या होता है medulla होता है paracortex होता है और cortex होता है तो अब यहाँ पर देखो यह जो इसका middle part है यह यह क्या है? medulla, medulla Ce surrounding में यहाँ पर क्या है? para cortex और यह है Cortex Region और देखो इसी Contex Region में पर्जेंट है? B lymphocyte और यहाँ पर Germinal Center भी पर्जेंट है और इसके Outer Region पर क्या है? Ouferent Limhetic Vaces या फिर different lymphatic vessels तो यह सब छोड़ो बस इतना याद रखो जो lymph node होते हैं यहाँ पर major 3 region होते हैं medulla, paracortex, cortex जो cortex होता है उसी region में क्या present होता है B lymphocyte क्या होता है B lymphocyte इसके साथ-साथ यहाँ पर germinal center भी present होता है तो अब आप देखोगे ना इसी के बारे में पूरा मतलब घुमा फिरा के लिखा हुआ है सबसे पहले lymph node क्या होता है small encapsulated bean shape structure होते हैं clustered as junction of lymphatic vessels which are distributed throughout the body यानि पूरे body में present होते हैं lymph node contain a reticular network packed with lymphocyte, microfages, dendritic cell, filter out pathogenic microorganism and antigen from lymph यानि यह इसको भगाने का काम करते हैं फिर यहाँ पर देखो as a lymphocyte percolate through a lymph node any pathogen या antibody that is brought in with a lymph is trapped by phagocytotic cell and dendritic cell यानि B lymphocyte के साथ में यहाँ पर phagocytic या फिर dendritic cell होते हैं जो कि क्या करते हैं जो भी antigen या pathogen आता है उसको trap कर लेते हैं पकड़ लेते हैं जकर लेते हैं अब यहाँ पर देखो इसके major three region होते हैं cortex, paracortex, medulla cortex is outer most region contains several rounded aggregates of lymphocyte यानि mostly B lymphocyte macrophages भी होते हैं follicular dendritic cell भी होते हैं orange in primary follicle each follicle has a plate staining germinal center surrounded by small dark staining lymphocyte तो यह सारी चीज़े जो है simple सी है मतलब कुछ ऐसा खास है नहीं फिर यहाँ पर देखो deeper region lying beneath the cortex मतलब cortex के नीचे क्या है paracortex, zone, vitamin, cortex and medulla दोनों के बीच में है paracortex poses a large number of T lymphocyte जैसे cortex में B lymphocyte है ठीक paracortex में T lymphocyte है contain interdigitating dendritic cell through though to have migrated from tissue to lymph node जिसके through वो मतलब lymph node में क्या करते है migrate करते है because आप presence of large number of T lymphocyte in it paracortex is also referred at thymus dependent area in contrast to cortex वीचा thymus independent area यह सब छोड़ इतना भहेंकर इंगलीस आप से नहीं पूछेंगे simple सा question तो पूछता है d तिर पलेश भी फिर भी हमने उसके label से बहुत जादा उपर पढ़ा है सब कुछ तो tensor मतलेना कुछ भी जो भी question होंगे आराम से बन जाएंगे each lymph node है नंबर आप lymph vessel called apparent यह सब छोड़ो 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 सब कुछ छोड़ो बस इसके region याद रखना और जो वो starting में क्या था वो सब याद रख लेने थोड़ा सा बीन से पिए सब आप देखो जो spleen होता है तो सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ जैसे यह होता हमारा kidney क्या होता है यह होता हमारा kidney तो ठीक इसी तरह से होता है हमारा spleen भी इस प्लीन भी होता लेकिन इस पे जो है इस तरह से कुछ structure होते है glandular structure तो यह जो है थोड़ा सा spleen kidney से different हो जाता किस वज़े से क्योंकि यहाँ पे glandular structure इस तरह से present होते है तो बस यह इतना सा difference होता है spleen और kidney में अब देखो spleen which is 5 inches too long 200 gram in weight in adult largest secondary और peripheral lymphoid organ और यहाँ भी travically present होते है फिर यहाँ पे देखो यह सब छोड़ो कुछ भी सहारा छोड़ो अगर आपका मान हो एक reading लगा लिना अधरवाई यहाँ पे कुछ भी ऐसा important है नहीं यह इसका structure हो गया मतलब सब कुछ फिर यहाँ पे आता है last हमारा mucosal associated lymphoid tissue यहाँ आता है माल्ट में क्या है mucos membrane lining the elementary respiratory क्या है जनी janitorinary system have a very large combined surface area मतलब इन सारी जगहों पे माल्ट जो है present होता है सबसे पहले तो इसका जो है आप से full form ही पुछा दा सकता है mucosal associated lymphoid tissue याद रख लेना अब इसके बाद याद रखना कि इसके अंतरगत आती क्या क्या चीज़े हैं एक और पॉइंट group of organized lymphoid tissue is also collectively known as mucosal associated lymphoid tissue यानि माल्ट माल्ट is functionally very significant in immune system of body because presence of large number of antibody producing plasma cell in it यह जो है plasma cell को क्या करता है बनाता है sorry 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 जो plasma cell होते हैं वो antibody को produce करते हैं यह यहाँ पर लजा रहा पिर यहाँ पर देखो जो माल्ट होता है इसी के अंतरगत आता है tonsil tonsil क्या होते हैं जैसे आप अपना आप देखो सीसे में आप अपना मुह खोल के देखो तो एक लटकता हुआ सा structure दिखाई देता है गले के पास में वो क्या होता है tonsil तो यह three different location हो सकता है इनका पैलेंटाइन, lingual या फिर pharyngeal तो यह इसके क्या हो सकते हैं यहाँ यहाँ पर tonsil प्रजेंट हो सकते हैं तो बस इतना याद रखना जो tonsil होते हैं वो आते हैं कि इसके अंतरगत माल्ट के अंतरगत फिर यहाँ पर यह देखो यह हमारा lingual tonsil क्या तो याद रखना पैर स्पैचेज भी कहां पर आता है माल्ट के अंतरगत पैर स्पैचेज अकर तिन सब म्यूक्रोसल लेयर प्रजेंट विनित दा लामाइना प्रोप्रिया लाइनिंग अंडर दा एपिथिलियल लेयर आफ इंटेस्टाइनल विलाई सिंपल सा याद रखन अब देखो लमाइना प्रोप्रिया अकर्स अंडर दा एपिथिलियल लेयर आफ इंटेस्टाइनल विलाई ये यऀ तो हो गया हमारा मतलब सेकेंडरी लिंफायड और और प्रैमरी लिंफायड और तो ये सारी चीजें यहां पर हमने डिसकस कर ली हैं लास्ट एक जो कवर कर लेते हैं वो भी 10 मिनट का टॉपिक है इससे ज्यादा नहीं है तो देखो यहां पर हम डिस्कस करते हैं वैक्सीन के बारे में और हाँ आप इसको हलके में मत लिना वैक्सीन के बारे में जो कुछ भी है इसके टाइप वगरा सब कुछ इसी में हम डिस्कस करनेंगी मेरी पर यहारे इम्यून सिस्टम के मेमरी पर यह बेस्ड होता है तो इहार रापित कि अधर किया प्रिंसिपन आपशंग बेस्ट और प्रॉपर sending आप डिवार मेरीं यहां पने जहीतला है और यहां पर क्या होता है जह सेल मेजमिक दोने होता है वह बाले कलिए घुरीप तो तो यहां पे देखो जो वैक्सीन होते हैं इसके कई टाइप होते हैं सबसे पहले होता है whole organism वैक्सीन तो इसको हम first generation वैक्सीन भी बोलते हैं फ्रस्ट जनेरेशन क्यों? जो कि बहुत पहले यूज होता था, तो पहले जो vaccine's बनाए जाते थें उसमें क्या होता था? पूरा का पूरा औरगेनिजम उठाके मतलब vaccine बना लिया जाता था फिर क्या हुआ, second generation में उसके sub unit को, मतलब ये देखा गया कि ऐसा कौन सा part है, जो की मतलब वो काम करता है, immunity में कौन सा part मदद कर रहा, उस part को निकाल के जो है vaccine बनाया गया, तो जो first generation vaccine है, यहाँ पे सबसे पहला point याद रखा, यहाँ पे whole organism क्या होता है, use होता है, अब वो दो 18 United means क्या होता है, उसको weak कर देना, किसी भी चीज को weak कर देना, मतलब देखो, अगर मालो एक हस्ट पुष्ट वेक्ती है, तो वो किसी को भी नुकसान पहुचा देगा, लेकिन अगर उसकी पिटाई कर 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 के, उसको एकदम weak बना दो, एकदम weak बना दो, तो क्या हो जा किया जाता था, अब देखो, यहाँ पे इसको मतलब live 18 United, जिन्दा तो है, लेकिन कमजोर हो गया है, अगर कमजोर नहीं करते हैं, तो वो हमको नुकसान पहुचाता, लेकिन वो उसको कमजोर बना दिये हैं, तो अब जो है वो body में present है, तो वो जब कई कई तरह से मतलब हमा वैक्सिन, BCG वैक्सिन और यहाँ पे small box की वैक्सिन जो होती है, यह तो यह तीनों आती है, यहाँ पे whole organism वैक्सिन के अंतरगत, second की बात करें, यहाँ पे second generation, तो इसको हम बोलते हैं सब यूनिट, यानि देखो, पहले तो पूरे organism को उठा के बना लिया जाता था, फिर जो यहाँ पे इस वज़े से इसको बोलते हैं सब यूनिट, तो यहाँ पे क्या हो गया, recombinant, या तो हम उसके recombinant का, यानि किसी protein वगएरा जो भी होगा, उसको निकाल लेंगे, जो नुकसान पहुचा रहा है, तो ऐसा किस केस में होता है, hepatitis B के केस में, या फिर एक होता है toxoid. toxoid क्या होता है, toxin का inactive form. टॉक्सिन का inactive form मालो मतलब कुछ ऐसे बैक्टिरियाज होते हैं जो कि toxin produce करते हैं क्या करते हैं toxin produce करते हैं तो अगर वो toxin हमारे body में गया फिर तो वो हमको नुक्सान पहुचाएगा तो हमने क्या क्या उस bacteria से उस toxin को निकाल लिया फिर उसको inactive कर दिया अगर हम उसको active form में डालेंगे तो फिर तो हमारी body को नुक्सान पहुचाएगा तो हमने क्या क्या उसको inactive कर दिया फिर हमारी body में inject कर दिया अब जो हमारा immune system है उसके प्रती memory बना लेगा फिर कभी भी वो bacteria अगर हमारे body में आएगे अब क्या क्या आते हैं diphtheria, pituses और titanus तो इसी को मिला के बोलते हैं DPT DPT यानि diphtheria, pituses, titanus तो ये क्या करते हैं release toxins ये ऐसे bacteria होते हैं जो toxin release करते हैं तो हम पहले से ही इनके toxin को इनकी body से निकाल के क्या करते हैं उसको inactive करके अपने body में inject कर देते हैं यानि human body में inject कर देते हैं तो अगर कभी भी future में ये bacteria हमारी body में आएंगे तो हमें नुक्सान नहीं पहुचा पाएंगे क्योंकि हमारी immune system के पास में पहले ही memory है कि अगर ये हमारी body में आएगा तो इसको निकालके फेक देना है मार देना है खतम कर देना है फिर देखो last क्या आता है third generation यहाँ पर DNA vaccine जिसको बोल रहे हैं मतलब जो सबसे बाद में अभी बनाया गया है सबसे बढ़ियां कह सकते हैं तो यहाँ पर क्या आता है जैसे कि hepatitis B क्या होता है hepatitis B का जो vaccine है वो किस पर बेस होता है third generation या फिर डियने वैक्सीन तो अगर vaccine के type की बात करें तो क्या हो गया है है हाँ पर whole organism, sub unit या फिर डियने वैक्सीन तो whole organism में killed या फिर live attenuated है sub unit में recombinant, toxide हो गया और डियने वैक्सीन तो यह सारी चीजे हो गई वैक्सीन के बारे में वैक्सीन से related अगर question पूछना होगा तो इससे बाहर भी वो कुछ भी नहीं पूछेंगे तो यहाँ पर यह chapter हमारा होता है complete अब इसके आगे हम कोई new topic उठाएंगे फिर उसको discuss करेंगे तो आप अपना feedback देना मत भूलना इस वीडियो में यहीं तक मिलेंगे अपने next वीडियो में तब तक ले all the rest be happy, be positive